नमस्कार, मैं Manoj Khandelwal, Life with Khandelwal में आपका स्वागत करता हूं। मैं कुछ भूमिकाएं आपको बता देता हूं ताकि आगे का क्लास आपका थोड़ा सा आसान रहे, क्योंकि इसमें कुछ लोग हैं जो पहली बार मेरे से रूबरू हो रहे हैं और पहली बार उनसे मुलाकात है, और कुछ लोग पहले से ही मेरे साथ मौजूद हैं। तो मैं आपको बताना चाह रहा हूं कि डे वन और डे टू में जो क्लासेस हुई थी, जो नए लोग भी हैं, मैं उनको सबको उनके वीडियो दूंगा, लेकिन शर्त एक है और वह है जूम प्रोग्राम में मौजूद होना चाहिए और गूगल फॉर्म उनके खंडेलवाल फ्री क्लास बोलकर जो ग्रुप है उसमें हमने गूगल फॉर्म दिया है, वो गूगल फॉर्म आप भरेंगे। अगर आपको डाउट होता है भरा हुआ है या नहीं है तो आप दोबारा भरें, दोबारा वो सबमिट नहीं होगा, उस पर लिखा हुआ आ जाएगा इट इज सबमिटेड। तो आपको एक बार वो फॉर्म जरूर भरना है, एक बार भरने के बाद दोबारा भरने की जरूरत नहीं है। जितने भी हमारे जूम के प्रोग्राम होंगे सारे वीडियो जो हमारे जूम में मौजूद रहेंगे उनको देंगे। आप कहेंगे कि सर जो क्लास में नहीं आए, हाँ क्लास में मौजूद थे लेकिन वीडियो ऑन नहीं था, उनकी वजह थी, उनको भी हम फ्री में देंगे। लेकिन जो लोग क्लास ही नहीं ज्वाइन किए उनको हम नहीं देंगे। क्यों? जब आमना सामना नहीं हुआ, मुलाकात नहीं हुई, बात नहीं हुई, सब्जेक्ट की समझ नहीं हुई, तो वीडियो तो हजारों लाखों पड़े हुए हैं, कोई फायदा नहीं होने वाला वीडियो से। सीख कर उसको रिपीट करने के लिए, उसको रिवाइज करने के लिए हम वीडियो दे रहे हैं। तो वीडियो आपके पास पांच सात दिन तक रहेगा, ठीक है। तो आप लोग फटाफट वीडियो देख लीजिएगा, वीडियो हम बहुत दिन तक नहीं देंगे आपको, ज्यादा से ज्यादा एक सप्ताह के लिए देंगे, ठीक है। तो जो भी क्लास है उसके सारे वीडियो मिल जाएंगे, लेकिन उसके लिए गूगल फॉर्म भरा हुआ होना होगा। क्लास समाप्त होने के साथ साथ जो सबसे पहला काम होगा वो होगा खंडेलवाल फ्री क्लास में जाइएगा, वहां पर एक गूगल फॉर्म दिया हुआ है, उसको भर लीजिएगा। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो नीलम मैडम को फोन कर लीजिएगा, वो आपको गाइड कर लेगी। लेकिन आपको थोड़ा सा स्क्रॉल कर लीजिएगा, नहीं मिला नहीं मिला मत बोलिएगा, स्क्रॉल कर लीजिएगा, वहाँ हिंदी और इंग्लिश में दोनों में सूचना दी हुई है, मिल जाएगा आपको। तो गूगल फॉर्म भर लीजिएगा, क्योंकि जीमेल से हमको अटैच करना होता है, प्राइवेट वीडियो होते हैं, तो आपके जीमेल को थोड़ा सा ढंग से देखिएगा। बहुत लोग जी छोड़ देते हैं, बहुत लोग डॉट छोड़ देते हैं, कुछ लोग कैपिटल लेटर लिख देते हैं पहला वाला, तो आपको वीडियो फिर डिलीवर्ड नहीं होगा। दूसरी बात है कि कुछ लोगों की वीडियो नहीं खुलेंगे तो आप उसकी चिंता मत कीजिएगा। आपको दो तीन काम करने हैं कि जो जीमेल हमें दिया गया था वो जीमेल आपके मोबाइल में होना चाहिए। बहुत लोगों के बच्चे क्लास करते हैं तो वो अपना जीमेल वहां बदल देते हैं, तो बदले हुए जीमेल पे आप वो जीमेल से वीडियो नहीं देख पाएंगे। तो सबसे पहले जो लोग यूट्यूब नहीं इस्तेमाल करते हैं वो यूट्यूब को अनइंस्टॉल कीजिए, प्ले स्टोर में जाइए, वापस लेटेस्ट यूट्यूब को डाउनलोड कीजिए मोबाइल में। उसके बाद में क्या करना है, आपका जो जीमेल है उसमें लॉगिन देख लीजिए, नहीं है तो वहां से लॉग आउट करके वापस लॉगिन कर लीजिए और यूट्यूब में आपका जीमेल लॉगिन कर लीजिए, बस हो गया काम। उसके बाद बिंदास हो गया, हमारे वीडियो देखिए। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप नीलम मैडम से कांटेक्ट कीजिए। फिर भी कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे रात को आठ बजे के बाद कॉल कर सकते हैं, आठ से लेकर दस बजे तक, तो मैं आपकी पूरी मदद करूंगा। कुछ भी दिक्कत आई, बबीता मैडम का वहां पर व्हाट्सएप है, उस पर कॉल की सुविधा नहीं है, कॉल कीजिएगा, वहां भी आपकी मदद हो जाएगी। तो ये हो गया कार्यक्रम से रिलेटेड सूचना। अब आपको मैं बताता हूं कि जो डे वन और डे टू पे किया था उसमें एक भी आदमी पास नहीं हुआ है, उसके पीछे रीजन बता रहा हूं। जो नए लोग हैं वो भी ध्यान रखिएगा कि मैं एक साथ पांच छह चीजें कर रहा हूं। पहले ये फोर लेन की गाड़ी है और दूसरी ये डबल डेकर गाड़ी है। पहले आप विजन को सबसे पहले क्लियर कीजिए। यहाँ पर कोई भी स्टूडेंट नहीं है, सारे का मैंने बैकग्राउंड चेक किया, सारे Acupuncture Acupressure फील्ड से। तो आपका व्यवहार, आपकी सोच, आपकी भाषा, आपका देखने का तरीका, आपका काम करने का तरीका बिल्कुल हीलर की तरह होना चाहिए, थेरेपिस्ट की तरह नहीं, क्योंकि थेरेपिस्ट आप ऑलरेडी हैं। तो थेरेपिस्ट से हीलर बनने के लिए मतलब ये होता है कि देखना इधर से नहीं, इधर से। मैंने इधर हाथ लगाया तो आपको दिमाग में होना चाहिए कि इधर से देखा जाता है। देखना, सुनना, समझना, करना, और एक साथ पेशेंट को देखने के साथ साथ फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में उसका डायग्नोसिस होना और फिजिकल एग्जामिनेशन क्या करना है उसके लिए मानसिकता तैयार होना और पेशेंट से बात करना और उसके बाद पूरी यात्रा क्लिनिकल करना, तब जाकर आप हीलर बनेंगे। तो हीलर बनने के लिए जो तत्व है नोट कर लीजिए। पूरी क्लास जो चलेगी वह कैसे चलेगी। पहला जो 40 मिनट होगा वह मैं आपको फ्री में दे रहा हूं, लेकिन ये पेड क्लास का ही हिस्सा है। तो पेड में और फ्री में कोई अंतर नहीं है, अंतर यह है टाइमिंग का। हम सिर्फ 40 मिनट फ्री में दे रहे हैं और बाकी थोड़ा सा अमाउंट लेकर दे रहे हैं, अंतर इतना ही है, ठीक है। तो ये हो गई मुख्य बात। दूसरी बात है कि सबसे पहले आपको क्या करना है, कोई भी पॉइंट का लोकेशन और इंडिकेशन को बस दिमाग में बैठा लेना है, बाद में उसको पढ़ने की जरूरत खत्म आज ही हो जानी चाहिए। जिस दिन जो पॉइंट बताया जाता है बस उसी दिन वो चीजें आपके दिमाग में बैठ जानी चाहिए। क्यों, आगे की जो यात्रा होगी वो होगी डेमोन्स्ट्रेशन। डेमोन्स्ट्रेशन का वो मतलब हुआ मैं काम करके दिखाऊंगा। फिर आपको क्या करना है, Practical. आपको वही काम अपने नियर डियर फैमिली मेंबर पर कर कर मुझे दिखाना है। निडल के लिए आप लोगों को पैड दिए जा चुके हैं, India में हमारे अलावा ये कोई नहीं देता है, तो मैंने आपको ये फ्री में भेजा है, तो ये वाले पैड आपके पास होने चाहिए। और सारे हमारे स्टूडेंट जितने भी पेड वाले हैं उनको मैंने ये दे दिया है, तो सबके पास ये होगा। प्लस आपके पास में अच्छी क्वालिटी के निडल्स होने चाहिए, क्योंकि भारत में जितने भी जे डब्ल्यू वाले निडल्स है उसके कंप्लेन बहुत है और कंपनी ने भी केस कर दिया है क्योंकि ज्यादा करके डुप्लीकेट्स बिक रहे हैं भारत में। तो अच्छे क्वालिटी की निडल रखिए, रेट का अंतर नहीं है, खाली कंपनी का अंतर है, इसलिए अच्छी क्वालिटी का रखिए, क्योंकि पैसे आपको उतने देने पड़ रहे हैं। तो इस पर हम प्रैक्टिस करेंगे ह्यूमन बॉडी के पहले, डायरेक्ट ह्यूमन बॉडी पे मत कीजिएगा, लीगली परमिसेबल नहीं है, ठीक है। और जो लोग महाराष्ट्र Council Acupuncture से पास होकर आए हैं उन लोगों को मैंने बता दिया कि क्या डू करना है, क्या डोंट करना है, और अपने करियर को बहुत जल्दी फोकस कर लीजिए, टारगेट एरिया फिक्स कीजिए। अगर छह महीने में सक्सेस नहीं हुए तो लाइन को छोड़ दीजिए, अपनी जिंदगी बर्बाद मत कीजिए। आपको मालूम होना चाहिए कि बाजार क्या है और बाजार में टिकना कैसे है। फिर आपको काम करना है Clinical. Clinical का मतलब होता है जितनी भी जानकारी डे वन से लेकर आज तक दी गई है, सारी जानकारी को सारी जानकारी को आपको एक साथ पेशेंट के ऊपर लागू करना है।
एक साथ का मतलब हो गया उसमें प्लम्बसम भी होगा, Moxibustion भी होगा, Acupressure भी होगा, पेडिंग भी होगा, पेशेंट का प्रिपरेशन भी होगा, पेशेंट का होम केयर भी होगा, होम विजिट भी होगा, पेशेंट की काउंसलिंग भी होगी, डाइट भी होगी, न्यूट्रिशन भी होगी। टोटल चीजों को एक साथ प्रस्तुत करके आपको क्लिनिकल मुझे दिखाना है और गलतियों को मैं रेक्टिफिकेशन करूंगा। तो ये लेवल और बढ़ गया। रेक्टिफिकेशन का मतलब हो गया इंडिविजुअल गलतियों को ठीक करना। आप जो गलतियां करेंगे मैं अपने मॉडल पे वो गलतियां रिपीट करूंगा और आपको बताऊंगा कि वहां क्या गलती हो रही है, उसको हाथों हाथ ठीक करना ताकि जिंदगी में दोबारा वो गलती नहीं हो। गलतियां हो लेकिन दूसरी हो, उससे आगे की हो। इसके अलावा सब लोगों को दिमाग में रखना है कि किसी भी पेशेंट को हैंडल करते समय आप जैसे ही मेरे से पूछते हैं सर कौन सा पॉइंट लगाए, मेरे को समझ में आ जाता है कि आज तक 20 साल के बाद भी आप स्टूडेंट है। ये सवाल आपकी जिंदगी से गायब हो जाना चाहिए। जो लोग बेवकूफ की तरह पूछते हैं कौन सा पॉइंट लगा रहे हैं, इसका मतलब उस आदमी ने अपने आप को किताब के दायरे से मुक्त नहीं किया और वो इस वक्त तैयार नहीं है किसी भी पेशेंट को देखने के लिए। पेशेंट रोटी आटा आटा रोटी नहीं है, रोटी परोठा नहीं है, ये टोटल प्रोसेस का नाम है। पॉइंट से तो प्रोसेस स्टार्ट हो रहा है। पॉइंट लगाती पेशेंट ठीक नहीं होते हैं। दिमाग में बैठा लीजिए, पूरा भारत बर्बाद हो रहा है इस बात से। क्लिनिकल उनके खाली पड़े हैं, किताब के पन्ने पलट पलट के पॉइंट ढूंढ ढूंढ के लगाए जा रहे हैं, कोई पेशेंट ठीक नहीं होने वाला है आपसे। पॉइंट को काम में लेना आना चाहिए। गाय घर में है तो दूध नहीं देगी, दही नहीं जमेगा। पहले दूध धोना आना चाहिए, दही जमाना आना चाहिए, बराबर। तो सबसे पहला क्वेश्चन होना चाहिए, सर मेरा लगाया हुआ पॉइंट ने रिजल्ट क्यों नहीं दिया, या मुझे इस पॉइंट पे क्या मेरे को सुधार करना है कि इससे मैं रिजल्ट दे सकूं। हर पॉइंट ताकतवर है। घर में रखा हुआ चक्कू हत्या भी कर सकता है और सब्जी भी काट सकता है। तो चक्कू की धार प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम मानसिकता है जो चक्कू को चलाएगा। हर पॉइंट अपने आप में विशाल ताकत को समेटे हुए है, तो आपको उसका ताकत का इस्तेमाल करना है। तो डे टू में आप सारे लोग फेल क्यों हुए, ये बात मैं आपको बता रहा हूं, क्योंकि मैं वहां पर आपको एग्जाम्पल समझाते समझाते प्राय क्या होता है, क्वेश्चन आने से मैं अपनी दिशा भटक जाता हूं, दिमाग में आती है, मैं फिर दूसरी चीज बताने लगता हूं। मैं बात कर रहा था LI4 और लिवर 3 के कंबाइनेशन की, जिसमें मुझे 2 दिन लगेंगे आपको सिखाने में, सिर्फ ये 2 पॉइंट के कंबाइनेशन को, कि लिवर 3 का और LI4 का इस्तेमाल कैसे करना है। तो वहां पर मैंने आपको बताया गया था कि हमारे पास बैलेंसिंग मेथड होता है और नीडलिंग प्रैक्टिस में कुछ ऐसे पॉइंट होते हैं जिसके रिजल्ट समानांतर होते हैं, अगर ये नहीं तो वो सही। जैसे LI4 के लिए हम स्टोमक 44 का इस्तेमाल करेंगे। अगर कोई काम में पेशेंट का बाजू इन्वॉल्व है तो वहां पर हम LI4 का इस्तेमाल नहीं करेंगे, और first time practitioner LI4 का इस्तेमाल नहीं करेगी, वह स्टोमक 44 का इस्तेमाल करेगा लिवर 3 के साथ। तो अपर में जो LI4 होता है, लिवर 3 के साथ अपर का ये लिवर 3 हो जाता है और लिवर 3 लोअर का LI4 हो जाता है। मेरा ऐसा बताने का मकसद था। और मैंने पूरे प्रोग्राम में जब मैं डेमोन्स्ट्रेशन दे रहा था तो SI3 और स्प्लीन 3 के कंपैरेटिवली एनालिसिस में आपको बता रहा था कि SI3 का इस्तेमाल कैसे करना है और निडलिंग मैं करके दिखा रहा था आपको स्प्लीन 3 पर, लेकिन मैं लगातार SI3 बोल रहा था, तो आपका दिमाग में क्यों नहीं आया कि स्प्लीन 3 की बात में SI3 के कंबाइनेशन की बात का मतलब क्या है, क्योंकि वो बात तो आपको मालूम नहीं थी। तो इसका मतलब है सिर्फ सुना सुना, जिसने सुना उसने देखा नहीं, और जिसने देखा उसने सुना नहीं, और जिसने सुना उसने समझा नहीं, और जिसने समझा उसने किया नहीं। क्योंकि अगर ये सारी चीजें होती तो आप उस समय मेरे से सवाल कर रहे होते। सवाल समस्या नहीं है, समस्या किसी का भी सवाल का छूट जाना है, फिर जिंदगी में वह गलती कभी ठीक नहीं होती है, बराबर। तो इस वक्त हम लोग क्या करेंगे, उस चीज को Practical आप देख चुके हैं, तो अब हम देखेंगे क्लिनिकल काम को कैसे करना है। लिखिए, स्प्लीन 3 का प्रयोग हमको लिवर 3 के साथ कैसे करना है, और साथ साथ में फार्मूला क्या रहेगा कि जिस भी पॉइंट से हम बात करते हैं, मुलाकात करते हैं और उस पर काम करते हैं, तो उसके आजू और बाजू पड़ोसियों से हम मुलाकात करते हुए चलेंगे तो आप बेहतर सीखेंगे। अगर आप सिर्फ मेरिडियन के पॉइंट सीखेंगे तो आप काम करने के लायक बनते बनते बहुत समय आपका चला जाएगा। पहले पूरी मेरिडियन, फिर पूरा पॉइंट, फिर पॉइंट के साथ ही फिर उसमें काम करने की शैली, ऐसे करते करते महीनों बीत जाएंगे। तो सबसे पहले आपको क्या कॉम्बिनेशन करना है इस वक्त निडलिंग का। तो सारे लोग पैडिंग निकालिए, और आप लोगों से जो गलतियां हुई है देखिए मैं उसको क्लियर करूंगा कि जो लोग नीडल को लेकर ठोकते हैं, आपको ठोकने वाली नीडलिंग नहीं करनी है। तो क्या करेंगे, सारे जिनके पास पैड है वो अपना पैड निकालें और ये लगाएं। और कितने लोगों ने प्रैक्टिस किया मुझे बताएं। मैंने आपको 3 प्रैक्टिस करने के लिए बोला था कि आपको ये लेना है और ऐसे नहीं ठोकना है, आपको ये करना है, अपनी उंगलियों को पहले ताकतवर बनाना है, क्योंकि तो पूरा भारत ऐसे ही मारता है और ऐसे मारने में दर्द होता है और इस टेक्निक में दर्द नहीं होता है। तो SI3 और स्प्लीन 3 पे निडलिंग टेक्निक आपकी क्या होगी, ऐसे करके प्रैक्टिस करेंगे। जब आपके हाथों में ताकत हो जाएगा, 100-200 बार आप प्रैक्टिस कर लेंगे, तब जाके आप ऐसे मारेंगे, क्योंकि ऐसे में कितना प्रेशर दे के मारना है, उंगली पे कितना किलो का प्रेशर होगा, यह प्रैक्टिस इसके बिना नहीं आने वाला है। तो जिनसे ये गलती हुई, जिसको इसमें कोई प्रॉब्लम आई, वो करेंगे। दूसरी बात है कि ट्यूब को लोड सिंगल हैंड करेंगे और सिंगल हैंड की निडलिंग करेंगे। वह चीजें भी अगर किसी से नहीं होता है तो मेरे से बात करेंगे और मुझे दिखाएंगे ताकि उनकी गलती दूर हो। नीडल को ये पकड़ेंगे ताकि नीडल नहीं गिरे, और एक ही हाथ में एक बार में नीडल आपका लगना चाहिए, पकड़ के नहीं लगाएंगे क्योंकि दूसरा हाथ उस समय आपका दूसरा काम करेगा। ये मैंने सिखाया। तो नोट कीजिए कि नॉन वर्किंग हैंड का इस्तेमाल क्या करना है, पॉइंट को प्रेस करने के लिए करना है, उस पॉइंट के को क्लीन करने के लिए करना है। इस हाथ का प्रयोग कभी भी निडल पे नहीं होगा, सेकंड हैंड दूसरा काम करेगा और निडलिंग हैंड अगर राइट हैंड है तो राइट हैंड, लेफ्ट है तो लेफ्ट, वो सिंगल हैंड से निडलिंग करेगा। तीसरा बात, जब भी आप स्प्लीन थ्री पे और SI3 पे करेंगे बहुत फास्ट गति से निडलिंग करेंगे, स्लो नहीं करेंगे। प्राय लोग स्लो निडलिंग करते हैं, तो आपको क्या करना है, फास्ट निडलिंग करना है। लिख लीजिए, क्योंकि अभी यह सारी चीजें आपको करनी है, क्योंकि Practical से आगे अब बात होगी क्लिनिकल की। तो उस दिन मैंने आपको दिखाया था, पैड नहीं लगाया था, आज मैं पैड लगा रहा हूं, वायर भी है, सब लोग अपना अपना वायर निकालें। और अगर कोई डेमोन्स्ट्रेशन देना चाहेंगे तो मैं डायरेक्ट Practical से क्लिनिकल पे आऊंगा। अगर डेमोन्स्ट्रेशन आप लोग तैयार नहीं है तो मैं यहाँ दूंगा, आप लोग देखेंगे और करेंगे। तो कृपया मुझे बताएं कि क्या आ, कोई भी यहाँ पर Practical demonstration SI3 का जैसा मैंने बताया था और frozen shoulder का, इस दो का हमें पैर के पॉइंट से frozen shoulder को कैसे लेना है लिवर थ्री के पॉइंट के कॉम्बिनेशन में, और लिवर थ्री को लोकल में Knee pain के लिए कैसे इस्तेमाल करना है, ये दो काम जो Practical लास्ट मैंने डे वन डे टू पे छोड़ा था, उस पर अगर कोई Practical करके दिखाना चाहता है तो हाथ रेज करे, अन्यथा मैं उस चीज को आगे लेकर चलूंगा। लेकिन ज्यादा से ज्यादा Practical करें ताकि मैं एक एक आदमी की गलतियां ठीक करूं और आप क्लिनिकल काम को बेहतर कर सकें। और याद रखिएगा, मेरे सारे स्टूडेंट कान खोलकर सुन ले, अगर आपने फर्स्ट डे रिजल्ट नहीं दिया तो आप मेरे स्टूडेंट होने के लायक नहीं है। पैसा वापस पकड़िए और प्रोग्राम को छोड़ दीजिए। मुझे रिजल्ट सेम डे चाहिए, क्योंकि मैं same result same day result देता हूं, इंस्टेंट रिजल्ट देता हूं और मुझे इंस्टेंट रिजल्ट चाहिए। और जिस आदमी को रिजल्ट देना नहीं आता है वह आदमी क्लिनिकल प्रैक्टिस में विद्वान से विद्वान क्यों नहीं हो, बहुत जल्दी उनके क्लिनिक खाली हो जाएंगे। और याद रखिएगा, होटल इंडस्ट्री और हमारा Acupuncture इंडस्ट्री में जो आदमी एक बार गिर गया दोबारा नहीं उठता। अगर आप छह महीने में नहीं उठ पाए, ताकत एड़ी का लगा लीजिएगा, नहीं उठ पाएंगे। इसलिए सारे लोग नए लोग हैं उनको भी कहूंगा, पुराने का भूल कर भी कैंप ना लगाएं, क्योंकि भारत के लोगों को Acupressure Acupuncture का कैंप लगाना नहीं आता है और Sujok वाले जमकर लगा रहे हैं, तो वो नकल में ना जाएं। बाद में बताऊंगा कि क्या गलतियां हो रही है, पुराने हमारे बैच को मालूम है वो क्या गलतियां हैं, तो नए बैच में ध्यान रखिएगा, ये गलती मत कीजिएगा। एक बार कैंप लगा दिया आप वो पूरा फील्ड खो देंगे और पेशेंट आपके पास नहीं आएगा, क्योंकि कैंप लगाना लोगों को नहीं आता है। वो लोग नकल कर कर कैंप लगा रहे हैं, दस रुपए बीस रुपए की औकात में चले जाएंगे, दाना और मेथी का दाना और रंग वाले डॉक्टर कहलाएंगे, और पांच सौ रुपए छोड़ दीजिए, आपको सौ रुपए भी लोग नहीं देंगे। दूसरी बात, अपनी फीस कम नहीं करेंगे।
कॉन्फिडेंस लाइए, रिजल्ट लाइए, फीस लेके लोग तैयार बैठे हैं पूरे हिंदुस्तान में, ठीक है। तो आप उस चीज के लिए तैयार रहिए और जितने हमारे पुराने बैच वाले हैं वो तैयार रहिए। मैं डेट बता देता हूँ, 26 जनवरी से उनके क्लिनिकल प्रमोशन का काम स्टार्ट हो रहा है। 26 जनवरी से आर्थेटिक बैच वाले, कॉस्मेटिक एंड ब्यूटी के बैच वाले, बैटल फील्ड के बैच वाले और सीयू के बैच वाले, सारे लोगों को अपने क्लिनिक में पेशेंट कैसे बढ़ाना है, कैसे कैंप लगाना है, काम कैसे बढ़ाना है और फर्स्ट डे 100 पेशेंट उनके क्लिनिक में कैसे आएंगे, वह सारी चीज की तैयारी आपको 8 यूनिट तक मैं पूरा करवा दूंगा। तो वहां से आपको आगे बढ़ना है। और याद रखिएगा, जो नए लोग हैं उनको वापस बता देता हूं कि कोई भी पेशेंट आता है तो जो गलतियां पूरा हिंदुस्तान कर रहा है आपको नहीं करना है। सबसे ग-, बड़ी गलती ये होती है, पेशेंट आया, लेटो, निडल लगाया, 20 मिनट में उतारा, उसको घर भेज दिया, कोई रिजल्ट नहीं मिलने वाला है, रिलीफ मिलने वाला है। आप कहेंगे मैं रिजल्ट देता हूं, नहीं, आप रिलीफ दे रहे हैं। रिजल्ट होता है तो वो आदमी दोबारा आपके पास में उसी बीमारी के लिए कभी नहीं आता। वो अक्सर आपको कहता होगा, डॉक्टर साहब आपके पास आता हूं तो आराम मिलता है, घर जाते ही दर्द वापस हो जाता है। इसका मतलब आपने रिलीफ दिया था, हमको रिजल्ट देना है। तो रिजल्ट देने के लिए याद रखिएगा, सबसे पहले पेशेंट की कंसल्टेंसी लिख लीजिए, नए लोग लिख लीजिए, पुराने लोगों को मालूम है, इसलिए मैं बता रहा हूं क्योंकि आगे चल के ये सारी चीजों से आपका पाला पड़ेगा, क्योंकि नेक्स्ट क्लास में मैं आपको काउंसलिंग सिखाऊंगा, आपको पेशेंट से बात क्या करनी है, फिर उसको सिखाऊंगा पेशेंट को होम केयर के लिए ट्रेनिंग कैसे देनी है। तो सारे लोग लिखिए कि पेशेंट जब आएगा तो पह-, फर्स्ट डे जो होता है वह कंसल्टेंसी होता है, और कंसल्टेंसी में भूल कर भी उसकी रिपोर्ट नहीं देखनी होती है, उसकी चाल देखनी होती है, क्योंकि 10 सेकंड के अंदर आपको मालूम हो जाना चाहिए कि पेशेंट आपके पास क्यों आया है, विदाउट आस्किंग एनी क्वेश्चन। Acupuncture की यही खासियत है। तो सबसे पहले कंसल्टेंसी, उसके बाद अगर पेशेंट आपका ट्रीटमेंट के लिए तैयार होता है तो 1 से 2 घंटे की काउंसलिंग, वो अलग चार्ज होगा। कंसल्टेंसी अगर 200-300 का होता है तो उसकी फीस माफ कर दी जाती है और काउंसलिंग के लिए बुलाया जाता है, और काउंसलिंग का चार्ज होता है 1200 टू 2000 रुपीज, और उसमें 1 से 2 घंटे देना होता है। नेक्स्ट डे बुलाया जाता है वो पेशेंट को, उनके एक रिश्तेदार या जो केयर करने वाले वो लोग या घर के एक सदस्य जो चीजों को समझे और कोई दिक्कत आ जाए तो वो उसकी वहां पर मदद करे, वो होगा 1200 टू 2000 रुपीज। ये पैसे उसमें एडजस्ट कर दिए जाते हैं, अगर पेशेंट आया नहीं आया तो उसको कंसल्टेंसी फी गई उसकी। काउंसलिंग के लिए आपको 2 काम करने होंगे, एक पेशेंट को क्लिनिक में कैसे इलाज करेंगे उसकी जानकारी होगी, उसकी फिजिकल एग्जामिनेशन कंसल्टेंसी के दौरान होगा, उसकी रिपोर्ट सबसे लास्ट में देखेंगे। पहले आप उसकी फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे और फिजिकल एग्जामिनेशन कर कर उसको गाइड करेंगे कि क्या-क्या लापरवाहियां हुई है और क्या-क्या उनको होम में करना है और क्या-क्या क्लिनिक में उसकी मदद की जा सकती है। यह बात कंसल्टेंसी के दौरान बतानी है, तब वो काउंसलिंग में आएगा। ये मैं आपको 5 क्लास में ये सब यात्रा करवा दूंगा।
लेकिन मानसिक रूप से तैयार रहिएगा कि पॉइंट से कुछ नहीं होता है, पॉइंट से काम लेने के इर्द गिर्द होता है, इसलिए ये बात मैं रिपीट बार बार कर रहा हूं ताकि नए लोगों को समझने में आसानी हो, क्योंकि उन्होंने इस टाइप से काम किया नहीं है, क्लिनिकल काम नहीं किया है, बुक वाला काम उन्होंने काफी किया है और उनके नॉलेज नो डाउट बहुत अच्छा है। लेकिन बस वही है कि हमने क्रिकेट सीखा है टीवी में देखकर, फील्ड में कभी गए नहीं, ड्राइविंग सीखा है मोबाइल के ऊपर, कभी कार चलाई नहीं, बस इतना ही अंतर है। तो इंटर्नशिप नहीं करना, किसी हॉस्पिटल में काम नहीं करना, किसी डॉक्टर के अंदर में काम नहीं करने का जो कमी होता है वही कमी है, नॉलेज की कमी किसी के पास नहीं है, सबको पता है स्प्लीन सिक्स कहाँ होता है, स्टमक थर्टी सिक्स कहाँ होता है, सिर्फ काम नहीं करना आता है, बस इतना ही अंतर है। तो अब आपको काउंसलिंग में आपको क्या करना है, पेशेंट को दो बातें बतानी है। एक उसको न्यूट्रिशन बताना है, क्योंकि आप जो प्रैक्टिस कर रहे हैं उसका नाम है TCM, traditional Chinese medicine, medicine part है। तो Acupuncture वालों को लग, जो बोर्ड पे लिखते हैं ना विदाउट ड्रग्स, आप एक झूठ लिखते हैं। पूरा टीसीएम जमकर दवाइयां देता है, Acupuncture सिर्फ फोर्टी परसेंट पार्ट है, सिक्सटी परसेंट तो वो दवाइयों पे काम करता है। तो अब आप दवाइयां तो ना तो चीन की दे सकते हैं ना आयुर्वेदिक दे सकते हैं, क्योंकि लीगल परमिशन नहीं है। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर उसको ऐसा न्यूट्रिशन देना है जिस पर कोई रोक नहीं है, कोई कानूनी रोक नहीं है और रिजल्ट अच्छे हैं। तो वहां पर मैं आपको साथ साथ में काउंसलिंग सिखा रहा हूँ, वो न्यूट्रिशन। तो न्यूट्रिशन आपको देना है होम केयर के लिए, लेकिन याद रखिएगा डाइट मैनेजमेंट और न्यूट्रिशन अंतर होता है, इसलिए डाइटिंग नहीं देना है, क्योंकि वो पहले से डिफिशियंसी में है, तो उसको ज्यादा से ज्यादा खाने के लिए देना है। तो आपको न्यूट्रिशनल काउंसलिंग देना पड़ेगा। उसके बाद आपको देना हो, आपको पेशेंट को बताना होगा कि क्या क्या मूवमेंट्स करने हैं। फिर आपको Moxa की ट्रेनिंग पेशेंट को देनी होगी। तो कुछ सेफ Moxa है, जैसे बॉक्स Moxa हो गया, मेटेलिक Moxa हो गया, कैंडल Moxa हो गया, ये Moxa घर के लिए देना है। और क्लिनिक में आपको जो सबसे पहला ट्रीटमेंट देना है वो निडल का नहीं देना है, वो देना है क्वाड्री Moxa का। नॉट इट डाउन. जो गलती करते हैं पहले दिन ही बॉडी पे निडल लगाते हैं, भूल के नहीं लगाएंगे। दूसरी बात, अगर पेशेंट कहीं भी ट्रीटमेंट करा कर आया है तो उसको उसके बॉडी में जो सबसे पहला निडल लगेगा वो दो दिन लगेंगे, वो पेड क्लास में ये फ्री क्लास का हिस्सा नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ कि वो दो दिन लगेंगे सीखने में दो पॉइंट में। तो जो लोग हैं वो अपने समझ से प्रयोग करेंगे। पहला चार दिन तक उसके बॉडी के ऊपर ट्रीटमेंट क्लिनिक में नहीं देंगे जब तक आप काउंसलिंग का पार्ट नहीं करते। तो उनको detoxification, life force energy drink पहले करना है, क्लिनिकल विजिट बाद में करना है। पहले उसकी बॉडी को तैयार कीजिए। उसके बाद जो बॉडी के ऊपर निडल लगेगा वो सबसे पहले लिवर थ्री और LI4 का कंबाइनेशन लगेगा। उसको लगाने के तरीके होते हैं, दो दिन लगेंगे ही लगेंगे सीखने में, लेकिन जो लोग नए लोग हैं पेड में नहीं जाएंगे उनको मैं बता देता हूं कि आप ये काम कर सकते हैं कि वन बाई वन करके लिवर थ्री और LI4 का प्रयोग आप कर सकते हैं।
तो ये पॉइंट सबसे पहले देंगे। कोई आदमी अगर Acupuncture ट्रीटमेंट और किसी को से लेकर आया, Acupuncture का मतलब हो गया चाहे वो Sujok लेकर आया हो, Auricular लेकर आया हो, मेथी का दाना लगा के आया हो, फिजियोथेरेपी करा कर आया हो, कोई भी एक्सरसाइज करके आया हो, एरोबिक्स करा कर आया हो, रामदेव जी के पास जाकर आया हो, योगा करके आया हो, ऐसे पेशेंट को चार दिन बाद ही बॉडी को टच करेंगे। बॉडी को सबसे पहले डिटॉक्सिफिकेशन, गुड न्यूट्रिशन, घर में Moxa, एक्सरसाइज कई चीजें, उसके बाद पहली नीडल लगेगी LI4 और लीवर थ्री, वो फर्स्ट चार नीडल, दो पैरों के दो बाजू के। लेकिन इसके कुछ तरीके होते हैं, तो जो पुराने लोग हैं वो लिख लीजिए, रेस्पायरोमेट्री एंड ब्रीथिंग एक्सरसाइज के साथ करेंगे, और बाकी बैच को हम Practical सिखाएंगे और Clinical सिखाएंगे। तो जो नए लोग हैं उन लोगों को फायदा देने के लिए मैं ये चीजें बता रहा हूँ कि चाहे वो मेरे साथ जुड़े ना जुड़े, लेकिन ये चीजें करें, आपके रिजल्ट बढ़ जाएंगे। Acupressure का लाभ LI4 पे नहीं होता है, pain बढ़ जाता है, तो वहां पर Acupressure नहीं करेंगे हाथ के। आप अगर करेंगे तो जो लेजर पेन है जो छह सौ रुपए से ग्यारह सौ रुपए में आता है, उससे आप पल्स दीजिएगा। हाथ का Acupressure LI4 पे मत कीजिएगा, लोगों को करते देखा इसलिए मना कर रहा हूं। या फिर जो आज आपको जिया अभियान के साथ कंटिन्यूअस पल्स पे, जिनके पास भी सस्ती Acupressure की मशीन है, सबसे सस्ती वाली, उसका जो वाइब्रेशन है, फ्रीक्वेंसी है, वो रखिएगा कंटिन्यूअस पे, डीडी पे मत रखिएगा। लोगों को मैंने डीडी पे लगाते देखा है, कंटिन्यूअस पे लगाना है और हाथ पे पैड लगा दीजिए, और दूसरा पैड LI10 पे भी लगा सकते हैं। तो बाजू बाजू के दो दो कंबाइनेशन करके आप उसको स्टिमुलेट कर दीजिए जो Acupressure वाले हैं। और Acupuncture वाले निडल से काम करेंगे। निडल से जो भी काम करेंगे, दो बातों का सावधानी रखेंगे, मशीन नहीं लगाना है, लिख लीजिए, नहीं लगाना है बोलने के बाद भी हम मशीन लगाएंगे, इसलिए मशीन नहीं लगाना है। भूल कर भी लिवर थ्री और LI4 पे मशीन का इस्तेमाल नहीं होगा। नहीं होगा का मतलब नहीं होगा, no means no, N O, ठीक है। रिजल्ट हाथ से लेना है और हाथ से रिजल्ट वंडरफुल है, बराबर। वो अभी दिखाऊंगा आप लोगों को, तरीका दिखाऊंगा, अभी बता देता हूं कैसे कैसे तैयारी करनी है। प्लस सब लोग अपने पास एक सस्ती सी मशीन रखेंगे, वो मैं आपको दिखा देता हूं अभी Practical करने के पहले। ये मोदी जी ने आप लोगों को तार भिजवा दिया है सबको, सबके पास ये तार पहुंच गया। ये तार हमने क्यों भिजवाया ये बता देता हूँ। सारे लोग अपने क्लिनिक में क्या करेंगे, एक सस्ती सी मशीन रखेंगे। इसकी ट्रेनिंग हम पिछले क्लास में सबको दे चुके हैं, तो इस बार ट्रेनिंग नहीं देंगे, डायरेक्ट हम इंप्लीमेंटेशन करवाएंगे। एक छोटी सी मशीन होती है जिसके साथ एक चप्पल होता है, कोई भी कंपनी के ले लीजिए, इस ये, ये वाली मशीन आपको ले ली है। मेरे पास थोड़ी सी अच्छी क्वालिटी के, बाजार में सस्ती क्वालिटी के बहुत सारे हैं, कम से कम दस पंद्रह ब्रांड है, तो चिंता करें। इसके जो तार होते हैं ये दो प्रकार के तार होते हैं, एक के नीचे दो हिस्सा होता है, हमको दो वाला नहीं चाहिए, चार चाहिए। तो बाजार में ब्लू आइडिया के नाम से कंपनी है, लिख लीजिए ब्लू आइडिया। तो ब्लू आइडिया कंपनी के साथ चार पेड, ऐसे ऐसे जो पेड मिलेंगे आपको चार मिलेंगे, और चार पेड के साथ ऐसा जो वायर मिलेगा वो चार वाला मिलेगा।
ऐसा उसके चार मुंह होंगे, अभी दिखाएंगे आपको। लेकिन ये तार थोड़ी सी छोटी होती है, हम पेशेंट के मूवमेंट वाले कंडीशन में इस मशीन का इस्तेमाल करते हैं, इसका दूसरा प्रयोग करते हैं। तो हमने क्या किया, सबको गुजरात से मोदी जी का बहुत धन्यवाद, मैं पहले देख नहीं पाया, अभी आने के बाद देखा हूँ, आज अभी आने के बाद ही डब्बा खोला हूँ, अभी मैं इसका इस्तेमाल करूंगा तो मुझे मालूम पड़ जाएगा कैसा है। बहुत ही अच्छा तार, एक बड़ा सा तार बना के सारे हमारे स्टूडेंट को भिजवा दिया गया है। जिनके पास नहीं है वो एक पीस अपना ये जरूर मोदी जी से मंगा ले, बहुत ही अच्छा बनाया है। तो ये आपके मशीन में लगने के साथ साथ हमें दो नहीं चार पेड़ का इस्तेमाल करना है क्रॉस टेक्निक से, याद रखिएगा क्रॉस टेक्निक से। तो ये चार पेड़ का हम इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। ये काफी लंबा तार है तो आपके क्लिनिकल बेड और मूवमेंट के लिए ये आपका आसान रहेगा। तो इसका भी हम लोग अभी प्रयोग करेंगे। ऐसे डब्बे में उन्होंने भेजा है, तो मोदी जी का बहुत बहुत शुक्रिया, एक डब्बा मुझे भी मिला, आप लोगों को भी सबको मिल गया होगा ये। तो आप लोगों के पास इस वक्त हमारी तरफ से ये भेज दिया गया है कि ये ये तो ठीक है, जो गिफ्ट आपको मिला उसका इस्तेमाल कीजिए और काम में लीजिए। तो ये हम इस्तेमाल करेंगे। तो आपको क्या रखना है, चार पेड, और सारे लोग अपने क्लिनिक में इनको ज्यादा लॉन्ग लास्टिंग के लिए एक जेल रखना है, सस्ता है, सौ रुपया प्रिंट होगा तो बीस रुपए में मिल जाएगा। तो बीस रुपए वाला नहीं रखना है, आपको रखना है पच्चीस से तीस वाला, खाली दस रुपए में ये अच्छी क्वालिटी का मिल जाएगा। अच्छी क्वालिटी कैसे लेंगे, ऐसे उलट के देखिएगा, अगर तुरंत नहीं गिरता हो तो ये अच्छी क्वालिटी, जो तुरंत गिर जाएगा तो उसमें पानी ज्यादा है। पेट्रोलियम जेली है और कुछ नहीं, पेट्रोलियम जेली लिख लीजिए। और टेप लेंगे, टेप कौन सा लेंगे आपको फ्री वालों को भी सिखा देता हूँ। कागज के टेप महंगे होते हैं, आप जाएंगे कहाँ पे, हार्डवेयर की दुकान पे, जो प्लाईबोर्ड चिपकाने वाले टेप मिलते हैं वो टेप लेंगे, ये सबसे बेस्ट टेप होते हैं और बहुत सस्ते मिलेंगे, तीस से चालीस रुपए में ये आपको मिल जाएगा। तो क्लिनिक को सस्ता चलाना है और अच्छा चलाना है। तो आप लोग जो कागज के टेप लाते हो बहुत महंगे होते हैं और उतना उसका ग्रिप्स नहीं मिलता है, क्योंकि बॉडी पे हेयर होता है ना जेंट्स के, जैसे मैं भालू वाला आदमी, तो मेरे बॉडी पे बहुत सारे बाल है तो वो चिपकेगा नहीं पेट, तो वहां पर ये करना है। याद रखिएगा इसकी टेक्निक होगी क्रॉस टेक्निक। क्रॉस टेक्निक आज मैं आपको दिखा दूंगा। सिंपल टेक्निक से ये बॉडी पे नहीं चिपकेगा और रिजल्ट नहीं आएगा, क्योंकि बॉडी पे चिपकना अच्छा से जरूरी है। तो इस जेल का प्रयोग कैसे कैसे करेंगे, रखते समय लोग जेल नहीं लगाते, तो ये जब बॉडी से आप टेप हटाएंगे तो ये जेल उस पर लगा के फिर रखेंगे, तब क्या होगा, वो आपका बहुत दिन तक लास्टिंग करेगा और आराम से आप कर सकते हैं। यूज एंड थ्रो का हम पेड वाले को बता चुके हैं कि आपको रीयूज नहीं करना है, यूज कीजिए और फेंक दीजिए, उसके बाद भी आप प्रॉफिट कमाएंगे, ठीक है। तो अब हम लोग चलेंगे कैमरा नंबर टू की तरफ। तो यहाँ पर हम रिकॉर्डिंग को लेंगे ऑफ, और आप लोगों को अब एक छोटी सी बात और बता देता हूँ, बीच में छूट गई कि कौन पेशेंट जब भी आप देखेंगे सारे लोगों को या रखिएगा, जो लोग Acupuncture क्लिनिक में सक्सेस होना चाहते हैं, पहला दिन होगा पेशेंट की कंसल्टेंसी, लेकिन कंसल्टेंसी के पहले दस सेकंड तक उसकी चाल पे आपकी नजर होनी चाहिए, नहीं तो आप गच्चा खा जाएंगे। किताबी ज्ञान से पेशेंट का ट्रीटमेंट नहीं होता है, किताबी ज्ञान आत्मसात करने के लिए होता है। जैसे किसी भी घर की नींव जो होती है ना, वो दिखती नहीं है, इमारत की इंटीरियर और बिल्डिंग दिखता है, लेकिन सारा काम नींव संभालता है। तो किताब का नॉलेज आपकी नींव है जो दिखनी नहीं चाहिए, वो इम्प्लीमेंटेबल होनी चाहिए।
तो आपको क्या करना है, 10 सेकंड में पेशेंट को देखना, वो अभी मैं आपको बता दूंगा 10 सेकंड में पेशेंट को कैसे देखना, वो भी सिखा दूंगा। तो कुछ लोग नए हैं और पुराने लोगों का रिपीटेशन हो जाएगा और नए लोगों को जानकारी मिल जाएगी। तो मिष्टी एक बार तुमको खड़ा होना पड़ेगा, है बेटा। तो आप लोगों को 10 सेकंड लिखिए, नोटिस कीजिए, फर्स्ट 10 सेकंड में पेशेंट को देखना, उसकी चाल देखना, तब आपको मालूम पड़ेगा। दूसरी बात है कि अगर आपको समझ में नहीं आए कि कैसे पेशेंट का काम करना है, तो ज्यादा करके आर्थराइटिक पेशेंट आएंगे तो सबसे पहले आपको गॉल ब्लैडर, आपके पॉइंट के प्रोटोकॉल में गॉल ब्लैडर का जीबी 31 और 32 यह इस्तेमाल होगा। कोई भी आर्थराइटिक पेशेंट जिसकी चाल थोड़ी सी टेढ़ी हो, पैरों में ताकत नहीं हो, घुटना पूरा नहीं मुड़ता हो, वहां पर जीबी 31 का इस्तेमाल निडलिंग के लिए होगा। लेकिन पेड़ जब लगेगा तो वो जीबी 31 और जीबी 32 के बीच में लगेगा। ये अंतर है किताबी और क्लिनिकल ज्ञान का, ठीक है। तो वो भी अभी मैं आपको बता देता हूं बेटा, ये पूरा ऊपर कर ले, ये पूरा, हाँ वो भी मैं आपको अभी बता देता हूँ। सारे नोट कीजिए, मेरे से पूछते रहिएगा, मैं बहुत सारी बातें बताना चाहता हूँ, बीच में भूल जाता हूँ तो पूछिएगा। अब आपको यहाँ पर जो नोट करनी है मुख्य बात, वो नोट ये करनी है कि जीबी थर्टी वन के वीडियो हम हमने दिए, अगर आपको चाहिए होगा तो आप रिक्वेस्ट भेज दीजिएगा। जिनके गूगल फॉर्म भरे हुए होंगे उसको जीबी थर्टी वन के मैं वीडियो फ्री दे दूंगा, एक बार देख लीजिएगा। आज जो क्लास कर रहे हैं उन लोगों से गूगल फॉर्म जिनके मिलेंगे, जीबी थर्टी वन की लोकेशन कैसे ली जाती है क्लिनिक में, वो मैं दिखा दूंगा। सारे लोग खड़े हो जाइए, और खड़े होकर जो लोग नए लोग हैं, पुराने लोग जो Acupuncture जानते हैं, उनकी जो ये छोटी वाली उंगली जहां लगती है वो वह खड़े होने पर पैर थाई के बाहरी साइड में, तो जहां पर यह उंगली लगेगी वह आपका जीबी थर्टी वन होगा। अब निडल में और इसमें दोनों में मैं अंतर दिखाता हूं, निडलिंग कैसे करना है यह भी साथ साथ में बता देता हूं। जो लोग शुरुआती दौर के निडलिंग करेंगे वह पेड़ के ऊपर निडलिंग करने के साथ साथ यहाँ पर दो बातें ध्यान रखिएगा, वन चून का निडल यहाँ पर रिजल्ट नहीं देगा, तो जितने वन चून के निडलिंग प्रैक्टिस करने वाले हैं वह वन पॉइंट फाइव चून पर कन्वर्ट कर जाएं, वह स्विच ओवर कर लें। इसीलिए मैं आपको डेढ़ चून की सलाह देता हूं, यहाँ डेढ़ चून काम करेगा। जब अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी, जब मेरी आपकी मुलाकात होगी, तो मैं आपको दो से तीन चून के निडल से काम कैसे करना है वो सिखा दूंगा। क्योंकि यहाँ पर देची लिखिए, लोग देची नहीं लेते India में, देची बड़ी जरूरी चीज है। जैसे हम किसी पाइप से शक करके पानी निकालते हैं, खींचते, खींच के पानी निकलेगा तब तो शक होगा ना, नहीं तो रह जाएगा। तो खाली निडल लगाएंगे रिजल्ट नहीं मिलना है, देची लेना है, तो देची लेना जरूरी है। अगर देची नहीं आता है कोई दिक्कत नहीं, तो पेडिंग से देची कैसे बनाना है, इसलिए पेडिंग को हमको क्रॉस करना है, याद रखिएगा। प्राय Acupuncture में सिखाया जाता है क्रॉस नहीं करना है, आपको क्रॉस करना है, क्रॉस पेडिंग करना है, वह टेक्निक भी मैं आपको सिखाने जा रहा हूँ। ओके, तो रिजल्ट फर्स्ट डे पेशेंट से, प्राय हमारे Acupuncture वाले घबराते हैं, फर्स्ट डे पूछते नहीं। आपको फर्स्ट डे पेशेंट से कैसे पूछना है याद रखिएगा, पूछने का तरीका सारे लोग ध्यान से सुनिए।
आपको पेशेंट से कभी नहीं पूछना है रिजल्ट मिला। वो पेशेंट क्या कहेगा, दाएं करेगा बाएं करेगा, फिर बोलेगा नीचे नहीं बैठ पाती। वो नहीं बोलेगा कि चार आदमी पकड़ कर लाए थे, चला नहीं जा रहा था। वो चाहता है पूरी रिजल्ट की बात करे डॉक्टर मेरे से, जो अभी लड़खड़ा के आ रही थी, सीधी चल रही थी, वो नहीं। तो आपने जो ऑब्जर्व किया पेशेंट का, उस, तो वहां पर आपको मालूम पड़ गया। तो आप सवाल क्या करेंगे, अगर उसका घुटना नहीं मुड़ रहा था तो आप ये कहेंगे अब मुझे लग रहा है कि ट्रीटमेंट के बाद आपका घुटना ज्यादा मुड़ रहा है, पहले देखिए यहां तक मुड़ रहा था, क्या यह घुटना बीस परसेंट ज्यादा मुड़ा है या दस परसेंट मुड़ा है? आपको उसको आंकड़े देना है। तब वो कहेगा दस परसेंट, यानी अगर कमतर बताएगा तो आप फिर वापस कमतर की तरफ जाएंगे। अगर वो बोलेगा बीस परसेंट तो दोबारा ट्रीटमेंट देंगे, रिपीट करेंगे, फिर पूछेंगे अब आपको क्या लगता है यह रिजल्ट बीस से चालीस परसेंट के बीच कहाँ है, तब पेशेंट बोलेगा थर्टी परसेंट तक है। हमेशा याद रखिएगा उसको वर्ड देना है, ये क्लिनिकल तरीका होता है। आराम मिला ऐसा नहीं पूछना है, कितना मिला ये भी नहीं पूछना है, डायरेक्ट अल्टरनेट देना है। जैसे होटल वाला देता है ना, मैडम कॉफी या चाय, <laughs> यानी आपको सोचने नहीं दिया, आप बोलेगा ठीक है चाय ले आओ, ठीक है। और बच्चा पास में होगा तो क्या पूछेगा, आइसक्रीम हमारे यहाँ मैडम बहुत अच्छी बनती है, जैसे आपने ऑफ किया तो बच्चे भी ऑर्डर दे देते हैं, हमको ये खाना है वो खाना है। वो कहाँ पूछ रहा है, वो कभी नहीं पूछता। वेटर कभी नहीं पूछता है कि अच्छा बिल लेके आ जाएं या क्या लेंगे, तो क्या लेंगे पूछते ही हस्बैंड तैयार बैठा है, उसको पता वाइफ और बच्चे कुछ बोलेगा, बोला बिल ले आओ। वो आपको मौका ही नहीं देता है बिल ले आओ बोलने का। वो कहता है अच्छा सर, खाने के समय बीच में आके पूछता है पापड़ लेंगे। वो आपसे अल्टरनेट पूछ रहा है, वो आपसे ये नहीं पूछ रहा है कि आपका डिसीजन क्या है। वो कहता है मेरे डिसीजन में से आपका क्या डिसीजन है। तो पेशेंट क्लिनिक चलाना एक बहुत बड़ी कला है। तो आप लोग सारे लोग अपने आप को हीलर बनाइए, थेरेपिस्ट आप लोग ऑलरेडी हैं, अच्छा हीलर सक्सेस होगा। तो सवाल आपको, दूसरा बात, पेशेंट को सिंगल ट्रीटमेंट नहीं देना है। सारे क्लिनिकल गलतियां करते हैं कि बेड पे लेटाया, सिंगल ट्रीटमेंट दिया, पेशेंट को रवाना कर दिया। नहीं, उसके एक ट्रीटमेंट जो एक घंटे का होता है हमारे क्लिनिक में, उसके बड़े फेजेस होंगे। हर फेज में पेशेंट से हम फीडबैक लेंगे। लोग डरते हैं पेशेंट एक दिन में कैसे रिजल्ट मिलेगा, पेशेंट मना कर दिया तो तीन पेशेंट भाग जाएगा। बिल्कुल नहीं। और पेशेंट को होम केयर के लिए देना है और पेशेंट को कह देना है अगर कल आए और कहे दर्द बढ़ गया तो जवाब आपको देना पड़ेगा कि बाकी लोगों का दर्द नहीं बढ़ा, आपका क्यों बढ़ा, हमारे बताए हुए तरीके किए क्यों नहीं। मेरे पास इतना फालतू समय नहीं है कि आप पैसा देके मेरे टाइम को खरीद लें। सौ साल उम्र आपकी, सौ साल मेरी। मैं अपनी जिंदगी के एक घंटे आपको दे रहा हूं जो बेशकीमती है। या तो कहना मानिए या जहां है उस दर्द में बैठे रहिए। शहर में और बहुत सारे डॉक्टर हैं, कहिए तो मैं एड्रेस बता देता हूं।
कॉन्फिडेंस लाइए अपने धंधे में। रिजल्ट बोलता है, आप नहीं बोलेंगे, आपका रिजल्ट बोलेगा। आपको कम बोलना है और रिजल्ट को ज्यादा बोलना है, बराबर। तो आप दूसरा सीक्रेट लिखिए कि कोई भी निडलिंग हमको एक साथ नहीं करनी है। सारे लोग क्या करते हैं कि पूरा पोर्टल के दस के दस निडल ठोक देते हैं, नहीं, वन बाई वन हम बढ़ेंगे। कैसे बढ़ेंगे वो भी मैं अभी आपको सिखाने जा रहा हूं। दूसरी बात, सारे निडलिंग की फ्रीक्वेंसी एक जैसी नहीं होगी, तो आपको इस पेड के ऊपर नीडल की प्रैक्टिस बहुत अच्छे से कर लेनी है, क्योंकि हर जगह डेप्थ अलग होता है, हर जगह का मांसपेशी अलग होता है, हर जगह का थ्रेशोल्ड अलग होता है। तो याद रखिएगा, बॉडी पे डायरेक्ट नीडल मत कीजिएगा, बॉडी को सबसे पहले प्रिपेयर कीजिएगा। किसी को भी मैंने प्रिपेयर करते नहीं देखा है। पेशेंट के प्रिपरेशन में दो बातें आती है, एक आता है क्लिनिकल बेड में कैसे लेटाना उल्टा और कैसे लेटाना सीधा, और दूसरा होता है पेशेंट को अपने घर से क्या तैयारी कर कर आना, और उसके बीच में ये काम होता है कौन से कपड़े पहन कर आएगा और आपके यहाँ क्लिनिक में क्या कपड़े बदली होंगे। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अगर पेशेंट के लिखिए, अगर मेरिडियन मांसपेशियां लिगामेंट सख्त है तो पेशेंट को गर्म पानी की बाल्टी घर से भी करके आना है और आपके यहाँ भी करना है, जो पिछले डे टू में बताया था। चिंता ना करें, जो लोग पहली बार शामिल हुए मैं डे टू का वीडियो दे दूंगा, तो आप देख लीजिएगा, आपको समझ में आ जाएगी कि पेशेंट को हम प्रिपेयर कैसे करेंगे नीडलिंग के पहले। उसके बाद जब भी आप पेशेंट के Knee pain के लिए काम करेंगे तो सबसे पहले आपको पैर के एंकल पर और टेंडो एचालीस पर सारे मसल्स एंड लिगामेंट को सॉफ्ट करना है, उसके बाद निडलिंग करनी है, नहीं तो रिजल्ट नहीं मिलेगा, दर्द बढ़ जाएगा, बराबर। वो डे टू वाले में मैं करवा चुका हूं, आप लोग वीडियो देख लीजिएगा, मैं थोड़ा सा बानगी दिखा दूंगा। तीसरी जो गलती करते हैं, उंगली पकड़कर जब एक्सरसाइज कराते हैं तो सारे लोगों को मैंने उंगलियों को मोड़ते देखा है। उंगलियां मोड़नी नहीं है, सारी उंगली को पकड़ना है और हमको स्ट्रेचिंग करना है। स्ट्रेचिंग में और मोड़ने में अंतर होता है, याद रखिएगा। स्ट्रेच द बॉडी, या फिजियोथेरेपिस्ट मित्र हो उनसे पूछ लीजिएगा, वो आपको सिखा देंगे कि बॉडी की स्ट्रेचिंग में कैसे ताकत लगाई जाती है। और याद रखिएगा कि एक्यूपंक्चरिस्ट सारे लोगों को कमर में खुद का दर्द है, इसलिए खुद का ताकत ज्यादा नहीं लगाना है, बॉडी का फोर्स ऐसा लगाना है कि कम ताकत में ज्यादा काम हो जाए, बराबर। तो अब मैं आपको सिखा रहा हूं, लिखिए सारे लोग कि जब निडलिंग करेंगे तो जीबी थर्टी टू का पॉइंट होगा, क्योंकि जीबी थर्टी टू की व्याख्या मैं सिंप्लीफाइड करके बता देता हूँ। जीबी थर्टी टू वन पे मैं और डिटेल में बताऊंगा कि जब भी आपको समझ में ना आए कि शुरू कहां से करनी है और किस मेरिडियन का पॉइंट लेना है, तो सबसे पहला पॉइंट बॉडी में जो लिया जाता है वह है जीबी थर्टी वन लिया जाता है। अगर पेशेंट आर्थराइटिक का पेशेंट है तो आपके नाइन्टी परसेंट तो वही आएंगे।
अब यहां पर लिखिए कि जो लोग Acupressure वाले हैं उनको जीबी थर्टी वन पर पेड नहीं लगाना है, ना जीबी थर्टी टू पर पेड लगाना है, उसको जीबी थर्टी वन और थर्टी टू के बीच में लगाना है। लिखिए बीच में कैसे, क्योंकि जीबी थर्टी वन से चार चुन, तीन चुन यानी चार उंगली, ऐसे उंगली लगाने के जो नीचे और ऊपर का पॉइंट होगा, ऊपर का थर्टी वन होगा और नीचे वाला थर्टी टू होगा। ये जो चार उंगलियां बीच में रख रहे हैं, तीन चुन रख रहे हैं, यहां पर आपकी पेड लगेगा और उसका कंबाइनेशन नीचे जीबी थर्टी फोर से या ऊपर स्टमक थर्टी टू से करेंगे। नोट इट डाउन, मैं दिखाऊंगा अभी, अभी आपकी मानसिकता बना रहा हूं डेमोन्स्ट्रेशन का, ताकि जब होगा तो आपका दिमाग वहां चलने लग जाएगा। नी पेशेंट के पेशेंट को तब तक रिजल्ट नहीं मिलेगा जब तक उसके थाई के स्टमक मेरिडियन और स्प्लीन मेरिडियन को आप करेक्ट नहीं कर लेते। और फिजियोथेरेपी वाले भी वही बात कहते हैं, वो कहते हैं जब तक क्वाड्रिसेप मसल्स स्ट्रांग नहीं होगा उसको रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो दोनों की बात एक ही है, काम करने का अंदाज अलग है, बराबर। Acupuncture पॉइंट से काम लेना होगा। तो हम लोग अब क्या करेंगे, मैं आपकी भूमिका यहां से एक दूसरी बनाऊंगा। कौन सी? LI4 और लीवर थ्री के कंबाइनेशन पे काम करने की मानसिकता यहां पर बना रहा हूं मैं। किससे? जो आपने गलती की मुझसे नहीं पूछा। ये अपर का जो पॉइंट है टेंडरनेस में, ये स्प्लीन थ्री के इक्विवेलेंट है, इसलिए ये SI3 और स्प्लीन थ्री, तो सारे लोग मुट्ठी ऐसे बंद करें, बाहर ऐसे टच करें, देखिए एक उभरा हुआ हिस्सा मिला। ये जो उभरा हुआ हिस्सा मिला, इस पर कोई भी चीज से, एक चीज से प्रेस कर लीजिए और देखिए ये उभरा हुआ हिस्सा जो है, यहाँ पर कलम से दाग लगाइए। ये क्या है? बंद मुट्ठी में एक भाग्य रेखा है, ऐसे जाती है ना, ये भाग्य रेखा जहां पर खत्म होती है, मुट्ठी बंद कीजिए। ये बाहर जो उभरा हुआ हिस्सा हो गया, ये हो गया स्मॉल इंटेस्टाइन थ्री। बॉडी का कोई भी स्पाज्म हो, specially upper back spasm, frozen shoulder का, Cervical का, नेक का, तो सबसे पहले कोई भी पॉइंट नहीं लगाना है बॉडी के। आपको क्या करना है, उस अंग पर पहले मैनुअल प्लम्बशम या जो आपको हैमरिंग सिखाया गया था वो करना है, फिर क्वाड्री Moxa करना है और उस दौरान एक निडल लगाना है SI3 पे और बॉडी को उसी समय रिलैक्स करवाना है। 99% लोगों को सेम डे रिजल्ट मिल जाता है अगर आपने मेरे बताए हुए तरीके से काम किया तो। एवरी डे 200 पेशेंट का टर्नओवर है हमारे यहाँ। और क्यों है? बिना एडवर्टाइजमेंट के, क्योंकि हम रिजल्ट देते हैं। रिजल्ट कैसे मिलता है? साधारण काम से। इसलिए कॉम्प्लिकेटेड थ्योरियां पढ़ना बंद कर दीजिए, बेसिक पे चले जाइए। जो बेसिक है वही सर्वश्रेष्ठ है, बाकी तो ज्ञान है। विद्वान बाद में बनिएगा, पहले हमको योगाचारी बनना है, हमको सन्यासी नहीं बनना है, हमको साधु नहीं बनना है, सब तो योग के ही प्रकार है ना। तो सबसे पहले हमको हीलर बनना है जो रिजल्ट देता हो, ज्ञानी बाद में।
ये काम करने के साथ साथ खाली लगा के नहीं लिखेगा, लिखिए। नंबर टू, कोई भी मसल्स के काम करें और SI3 लगाएं। अभी मैं स्प्लीन थ्री और SI3 का जो सेकंड डे का पार्ट छूटा था कि मैं SI3 क्यों कह रहा था उसको, वो बताने जा रहा हूं। कोई भी मसल्स का रिलैक्सेशन तब तक नहीं होगा जब तक उस पर प्लम्बशम, मैनुअल और ट्रिगर पॉइंट के ऊपर काम नहीं होगा। वहां Acupuncture पॉइंट काम नहीं करेगा, वहां ट्रिगर, तो लोकल जो स्पाज्म होगा उस पर आपको ट्रिगर पॉइंट रिलीज करना है। तो उसकी टेक्निक सिखाया क्या था, फायर Cupping. तो आप लोग डेमोन्स्ट्रेशन करके मेरे को दिखा दीजिएगा जो लोगों ने था fire cupping, moxa cupping, plumbusm, no dry needling. लिख लीजिए, सारे ड्राई नीडलिंग वाले को मैं सावधान कर देता हूं, अगर फंस गए Acupuncture वाले, आपकी एमसीए लाइसेंस भी कैंसिल होगी, महाराष्ट्र Council Acupuncture वो भी नहीं बचाने आएगा। प्लस आप अगर जेल गए तो वहां पर भी आपको कोई रियायत नहीं मिलने वाली है। Dry needling is not the part of acupuncture, तो भूल कर ड्राई नीडलिंग मत कीजिएगा। क्यों? आपके पास रिजल्ट देने के दूसरे तरीके हैं। मैं लीगल बात भी सावधानी पूर्वक कह देता हूं। क्यों? क्योंकि अब आपको प्रोग्रेस करना है, मान्यता मिल चुकी है, और मान्यता में क्या होता है, मिलने के साथ साथ खतरे भी उतने सावधान वाले आ जाते हैं। जब कुछ नहीं होता है ना तो कोई मुश्किल नहीं होती, जब नियम होता है तो बहुत मुश्किल होती है। नियम का पालन करना है, बराबर। Chiropractic की काम करने में सावधानी रखिएगा। भारत से फ्रैक्चर के, Paralysis के केसेस आने शुरू हो गए हैं और मैं 500 से ज्यादा जेल यात्रा की कहानी सुना चुका हूं, इसलिए मैं रिपीट नहीं करना चाहता, डराना नहीं चाहता, क्योंकि आप ही के जैसे 500 लोग जेल की यात्रा करके आ चुके हैं और किसी को भी लोअर कोर्ट से जमानत नहीं मिली, सबको हायर कोर्ट तक जाना पड़ा। घर बिक गए, सब कुछ बिक गए, 10-10 लाख के बाद जमानत मिले, खत्म नहीं हुआ मुकदमा। इसलिए Chiropractic करते समय सावधानी रखिएगा। अगर बॉन्ड टीबी हुआ और हाथ लगा दिया, गए काम से, मेडिकल बोर्ड बैठ जाएगा और वो कंफर्म कर देगा कि इसको बॉन्ड टीबी था और आपने हाथ लगा दिया। अगर उसको ऑस्टियोपोरोसिस है और आपने हाथ लगा दिया, फ्रैक्चर होना कम। और पोस्ट कोविड के बाद 90% लोगों को AVN, bone, muscles, arthritic, vitamin D deficiency, vitamin B twelve deficiency, high cholesterol, lipidaemia, ये अचानक हो रहे हैं, मैं आपको बता रहा हूं। तो एक ये मौसम अभी आपके अनुकूल नहीं है, तो प्रोटेक्शन के साथ काम कीजिएगा, सिंपल काम कीजिए, रिजल्ट दीजिए, इसलिए सावधान कर रहा हूं। तो आपको क्या करना है, SI3 का फार्मूला याद रखना है कि SI3 तब तक रिजल्ट नहीं देगा। समझ लीजिए यहाँ गर्दन में मसल्स में स्पाज्म है, तो आपको क्या करना है, बाजू के सारे एक्सरसाइज पेशेंट को होम केयर के लिए भी सिखाने हैं, वहां भी सिखाने हैं, करवाने हैं, और during movement do the needling, during movement बोला हूं मैं।
अभी मैं करके दिखाऊंगा आपको। ड्यूरिंग मूवमेंट मतलब पेशेंट ऐसे खड़ा है, आपने नीडल लगा दिया, असर नहीं करेगा। आपको क्या करना है, उसको बोलिए गर्दन मोड़िए, गर्दन मोड़िए, गर्दन मोड़िए, फास्ट गति से नीडल लगा दिया। अब क्या कर दिया, गर्दन मोड़िए, गर्दन मोड़िए, और आपका ये मैनुअल काम जारी रहेगा। बराबर बात समझ में आ रही है? मैं अभी Practical कर दिखाऊंगा, लेकिन आपको मालूम तो होगा कि मैं करने क्या जा रहा हूं। तो जो करने जा रहा हूं वो पहले दिमाग में रखिए कि मैं कर क्या रहा हूं, क्योंकि हाथ मेरा नहीं पकड़ पाएंगे आप, इसलिए आपको मालूम होना होगा कि मैं कर क्या रहा हूं। तो याद रखिएगा, पेशेंट को अगर frozen shoulder वाले को रिजल्ट दे रहे हैं और या बहुत आदमी ऐसे अटक गया है रिजल्ट दे रहे हैं, तो आपको ये निडल लगाने के पहले दो काम कर लेने हैं वहां पर, fire cupping and quadri moxa वहां दे देना है। क्वाड्री Moxa क्या होता है बेटा, देखो तो वो क्वाड्री Moxa पड़ा है क्या इधर? नहीं, चार Moxa स्केल वाला। हाँ, आप लोगों को बता देता हूँ, सारे लोग ध्यान से देखिए। आपको क्या करना है, जो नए लोग हैं उनके लिए दो स्केल लीजिएगा ऐसे बाजार से, ऐसे ये मैंने किताब की दुकान से दो स्केल लिया, ये क्लिप भी आपको किताब की दुकान पे मिल जाएगी। तो दो बड़े क्लिप ले लीजिए, चार Moxa लीजिएगा, अच्छी क्वालिटी का लीजिएगा। ये अच्छी क्वालिटी के कौन से Moxa होते हैं वो मैं आपको बता चुका हूँ, जो डबल पैकिंग में आते हैं बेटा, वो पैकिंग वाला है उस टाइप का। सबसे सस्ता में लीजिए, क्योंकि सस्ते Moxa मत लीजिएगा, सस्ते और महंगे Moxa मत लीजिए। चार Moxa ऐसे लीजिएगा, इसमें अटका दीजिएगा। इस चार Moxa से एक साथ Moxibustion करना है। मेरे साइट पे मोर देन ट्वेंटी Moxibustion के टेक्निक वगैरह दिए हैं, वो कर लीजिएगा। तो ये वाला Moxibustion पूरा आपको करना है रिदमिक, और ये Moxibustion मिनिमम ट्वेंटी मिनट्स करना है, नॉट इट डाउन, एक दो मिनट से काम नहीं होता है। ट्वेंटी मिनट्स Moxibustion करने के बाद मैनुअल करना है, फायर Cupping करना है। Cupping से रिजल्ट नहीं मिलेगा, fire cupping, note it down. Lock sucking जिसको ड्राई कप कहते हैं वो यहाँ पे अभी काम नहीं करेगा, यहाँ आपको काम करेगा फायर Cupping. तो या तो आप दो फायर Cupping कीजिए या क्वाड्री Moxa कीजिए, कोई भी एक करने से चलेगा, जो जिस दिन करना चाहे। एक दिन आप क्वाड्री Moxa कर दीजिए first day, second day fire cupping कर दीजिए, या फर्स्ट डे फायर Cupping कर दीजिए और वो कर लीजिए। फायर Cupping की ट्रेनिंग में दे चुका, क्वाड्री Moxa की ट्रेनिंग में दे चुका, तो उसको मैं रिपीट नहीं करने जा रहा। तो ये हो गई। ये करने के बाद फिर हम यहाँ नीडलिंग करेंगे। तो अब मैं आपको यहाँ की नीडलिंग की स्प्लीन थ्री की नीडलिंग की समानता बताने के लिए ये बताया हूं। तो अब याद रखिएगा कि Knee pain में अगर एक पॉइंट से इन्फ्लेमेशन कम करना हो या बॉडी के लोअर पार्ट के यानी कमर से नीचे के किसी भी जोड़ का इन्फ्लेमेशन कम करना हो, तो एक ही पॉइंट है जो सबसे बेस्ट है, वह है spleen three, note it down. कि कौन से दर्द में जहां इन्फ्लेमेशन बढ़ जाए, सूजन बढ़ जाए, हाथ लगाते आदमी बोले दर्द है, यानी कहीं भी छुओ वहां दर्द बताए, यानी न पेशेंट पकड़ पाए न थेरेपिस्ट पकड़ पाए कि इसको दर्द कहां नहीं है। जहां दबाओ या तो डकार ले हो, <laughs> या बोले ओ, या पैर खींच के माँ दी बहन दी गाली देना शुरू कर दे, तुसी की दबा देता है, ऐसे ही इलाज करोगे तो बोलेगा नहीं नहीं आपको दर्द ज्यादा है। यहाँ इन्फ्लेमेशन भरपूर है, ऐसे इन्फ्लेमेशन को कम करना जरूरी है। तो दो काम, पहला काम गर्म पानी की बाल्टी में पैर डुबाकर सिकाई करना, मैनुअल रिलीज करना, उसके बाद स्प्लिन थ्री लगाना। खाली स्प्लिन थ्री लगाएंगे रिजल्ट नहीं मिलेगा, फिर गालियां देंगे खंडेलवाल जी आपने तो बोला फर्स्ट डे रिजल्ट, इधर तो एक महीना हो गया। काम करना ढंग से, चाबी घुमाने से ताला नहीं खुलता, चाबी घुमा के फिर ताले को थोड़ा खींच के देखते हैं ना, तब ताला खुला हुआ नजर आता है। ऐसा तो चाबी घुमाया ताला खुल के हाथ में आ गया, ऐसा नहीं, ताला को हटाना पड़ता है। तो बॉडी को पहले तैयार करना पड़ता है, बराबर। तो आ, कितना टाइम हो गया मैडम जी, नीलम जी, फोर्टी मिनट्स हो गए क्या? मैं आ, पहले पार्ट वाले को कंप्लीट करा के फिर पैड वाले में बढ़ूंगा, तो पहला पार्ट वाले को कम से कम घुटने का तो दिखा दूं।
सर हो गया,
हो गया तो चलो मैं अभी इनको हाँ, बातों में टाइम नहीं पता पड़ता है, तो चलो ज्यादा ज्यादा देते हैं इनको।
वन थर्टी फाइव हो गया।
बेटा एक काम करो, ये पूरा उठाओ, मैं एक बार आ, लेट जाऊं, पूरा उठा के लेट जाऊं। तो मैं आपको ये दो तीन चीज बताता हूँ। अब जब तक हमारे वो डमी तैयार होते हैं तब तक और चीजें बता देता हूँ। अब आपको क्या करना है, दोनों पॉइंट को एक साथ नहीं लगाना है, SI3 और स्प्लीन थ्री को एक साथ नहीं लगाना है, किसी भी मेरे बताए हुए पॉइंट को दोनों को एक साथ नहीं लगाना है। हमें डिफरेंस रखना है फाइव टू टेन मिनट्स का सेकंड निडल में, और हर निडल के पहले पेशेंट का ऑब्जर्वेशन करना है रिजल्ट का। आप बोलेंगे क्या इतने में रिजल्ट मिलेगा? नहीं, इतने में रिजल्ट नहीं मिलेगा, लेकिन रिजल्ट मिलने के लिए ये तरीके करने ही पड़ेंगे। चीजें इसमें दिन ब दिन जुड़ेगी। एक टोटल प्रोटोकॉल का मतलब है कि मैं अभी रोटी बनाना सिखा रहा हूं, फिर सब्जी बनाना सिखाऊंगा, फिर पापड़ सिखाऊंगा, भुजी सिखाऊंगा, तब जाके कंप्लीट थाली होगा। लेकिन रोटी भी खाने का पार्ट है, चावल भी पार्ट है, तो ये पार्ट है ट्रीटमेंट का, इसको अवॉइड नहीं कर सकते। यानी बिना रोटी दिए खाली सब्जी की थाली नहीं हो सकती, बराबर। तो ये रहेगा ही रहेगा, इसको आप दूर नहीं कर सकते। ये सीक्रेट एक्चुअली पेड क्लास के सीक्रेट है, लेकिन मैंने भेदभाव नहीं रखा। फ्री वालों को भी वही बात बता रहा हूं जो मैं पेड वाले को बता रहा हूं, इसलिए अंतर कुछ भी नहीं है। तो अब याद रखिएगा कि ये जो डिफरेंस है ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, लेकिन उससे भी इंपॉर्टेंट है अगर पेशेंट पानी पी कर नहीं आया और प्यासा है तो रिजल्ट नहीं मिलेगा। तो क्लिनिक में पानी की एक बोतली सब पेशेंट के लिए आपके पास होनी चाहिए ऐसी। आने के साथ साथ पेशेंट को सबसे पहले भेजना है बाथरूम कि गो टू टॉयलेट, बोलेगा नहीं लगा है, फिर भी भेजिए। क्यों? हमारे ट्रीटमेंट में घंटा भर लगता है। तो उसके बाद उसको पिलाना है पानी, और जो अगर पानी बच जाए तो बोतली साथ में दे देना कि जाते समय पी लीजिएगा घर जाकर, बराबर। Moxibustion के बाद पानी नहीं पिलाते हैं, इसलिए उसको कहेगा कि हम बीच में पानी नहीं पिलाएंगे, इसलिए आप पानी पहले पी लीजिए। और पूछेगा कब पियेंगे, बोला घर जाके पी लीजिएगा। उसको आधा घंटा बाद पीना है, चालीस मिनट बाद पीना मत बोलिए, क्योंकि किसी का भी घर आपके क्लिनिक के छत पे या बेसमेंट पे नहीं है, उसको जाते जाते घर में बीस तीस मिनट लग जाएंगे, कहीं कितना भी नजदीक हो। तो सीधा बोला घर जाके पीजिए, बिंदास होके पीजिए।
और Moxibustion में चाहे गर्मी हो चाहे सर्दी हो, निवाया पानी, निवाया मतलब ल्यूकवार्म वाटर पीना ज्यादा रिजल्ट देता है। तो पेशेंट को कहिएगा फटाफट रिजल्ट चाहिए तो घर जाके या दिन भर ल्यूकवार्म पानी पीजिए, और अगर धीरे धीरे चाहिए तो कोई बात नहीं, फ्रिज का ठंडा पानी पी लीजिएगा, रिजल्ट फिर तीस दिन में मिलेंगे। जल्दी रिजल्ट चाहिए तो तीन दिन में मिलेंगे। सिंपल बातों में पेशेंट से बात करेंगे तब पेशेंट अपने आप ल्यूकवार्म पानी पिएगा, बराबर। ये छोटी छोटी बातें हैं जो रिजल्ट तय करती है। तो आप भी पानी पीजिए, मैं भी पीता हूं। उस बात को कंप्लीट करके वीडियो रिकॉर्डिंग यहाँ ऑफ करता हूं, फिर मैं आपको डायरेक्ट Practical पे लेके चलता हूं। अब हो गई कि पेशेंट की काउंसलिंग हमेशा एक से डेढ़ घंटे की होती है। उसमें पेशेंट को कौन सा एक्सरसाइज करना है, कौन सा Moxibustion करना है, कैसे उसको तैयार होकर आना है, क्लिनिक आने के पहले क्या करना है, क्लिनिक से घर जाने के बाद क्या करना है। और पेशेंट कहेगा ये सब नहीं कहेगा आप ही कर दो, तो डायरेक्ट कहिएगा सुनिए 23 आवर्स आप अपनी जिंदगी खुद जीती है, मैं एक घंटे आपके साथ रहता हूं और एक घंटे में 20 साल की आदतें और 23 साल बिगाड़ने वाली आदतों से कोई किसी को ठीक नहीं कर सकता। हो सकता है मैं सही डॉक्टर नहीं हूं या आप सही जगह नहीं है। तो कहेगा नहीं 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 डॉक्टर तुसी ठीक हो, सही बात है, अच्छा थोड़ा करेंगे, चलो थोड़ा करेंगे, तब वो थोड़ा करता है। याद रखिएगा पेशेंट 23 आवर्स खुद को डैमेज करेगा और एक घंटा आपसे रिजल्ट की उम्मीद करेगा तो कभी नहीं होगा। कभी भी पेशेंट को पूछने का अधिकार मत दीजिए डॉक्टर साहब दस दिन हो गया रिजल्ट नहीं मिला। मैं तो सेकंड डे उससे पूछता हूं कल सीधी गई थी ना, आज टेढ़ी चल के क्यों आई? चलो घर में जो बताया था करके दिखाओ। जब करके दिखाता हूं और फिर पूछता हूं कितना आराम मिला, बोला दस टका मिला। तो ये दस टका घर में कर कर मेरे पास क्यों नहीं आए कि बीस टका करता? बात समझ में आ गई? आपका interaction and communication result oriented होना चाहिए, और जब तक रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं होगा आपकी बातें बकवास से ज्यादा कुछ नहीं होगी। पेशेंट बहुत तेज होता है, तो दिखता भोला भाला है क्योंकि वो डॉक्टर की इज्जत करता है, बराबर। तो हम आते हैं अब इसके बाद काउंसलिंग के बाद होम केयर हो गया। काउंसलिंग कभी भी रोगी को अकेले मत दीजिएगा, उसका घर का एक सदस्य का आना कंपलसरी है, लिख लीजिए। रीजन बहुत डिटेलिंग में होता है, इसलिए मैं शॉर्टकट में बता रहा हूँ क्योंकि फ्री के क्लास को हम समाप्त करके पेड में बढ़ेंगे। बाकी लोगों को बता चुके हैं डिटेल में, लेकिन आप लोगों को थोड़ा बता देता हूँ। इसलिए काउंसलिंग में उसका किसी का साथ आना जरूरी है। बिना Moxibustion के क्लिनिक चलाने वालों को रिजल्ट भरपूर नहीं मिलेगा। Moxibustion आपका होना चाहिए, क्योंकि दुनिया में जितनी भी टीसीएम की थ्योरी है, जितनी भी टीसीएम की किताब है, उसका पूरा नाम है Acupuncture एंड Moxibustion. तो पहले ही आप सौ में से चालीस टका लेके काम कर रहे हैं, क्योंकि साठ टका मेडिसिन का तो काम ही नहीं कर रहे, टीसीएम तो मेडिसिन के साथ काम करता है।
साठ परसेंट हटा के चालीस परसेंट में काम कर रहे हैं और सौ परसेंट रिजल्ट देने की बात कर रहे हैं, उस चालीस परसेंट का भी बीस परसेंट Moxibustion हटा दिया, बीस परसेंट पे काम किया, तो रिजल्ट मिलेगा क्या? तो गलती किसकी, आपकी या Acupuncture की? तो Moxibustion को पार्ट लीजिए, Moxibustion रास्ता खोलता है और काम जो करेगा तब उस पर निडल काम करेगा। लेकिन ऑब्स्ट्रक्शन है तो ऑब्स्ट्रक्शन में वो गाड़ी बढ़ेगी कैसे, आगे ची जाएगी कैसे? याद रखिएगा ची का फार्मूला सिंपल है। ची बोलिए मेरे साथ, ची ट्रेवल्स विथ ब्लड। इसलिए जिनका हेमोग्लोबिन कम होगा उसको Acupuncture के रिजल्ट नहीं मिलेंगे। तो सबसे पहले चेक हेमोग्लोबिन, क्यों? ब्लड के साथ ही ची ट्रेवल करता है। और जिनके ऑब्स्ट्रक्शन होंगे, जिनके जोड़ों के मूवमेंट नहीं होंगे, उनको रिजल्ट नहीं मिलेंगे। तो रिस्टोर मोबिलिटी फर्स्ट थिंग है। Acupuncture के साथ दिक्कत है, वो हाथ नहीं लगाता पेशेंट पे, जोड़ों में ही वाइटल पॉइंट होते हैं, इसलिए जितने बेस्ट पॉइंट Acupuncture के सारे जोड़ के पास है, बीच में नहीं है। गॉट द पॉइंट? सिंपल भाषा में समझ में आया? तो सबसे पहले रिस्टोर कीजिए, ब्लॉक हटाइए, उसके बाद नीडलिंग कीजिए, रिजल्ट मिलना ही है। एक तरफ तो आपने ब्लॉक करके रखा है, निडल ठोके जा रहे हैं, वाइब्रेशन बढ़ाए जा रहे हैं, जाएगा किधर से? और बॉडी को कंफ्यूज मत कीजिए, यूज मिनिमम निडल लिख लीजिए। लोगों को बीस बीस तीस तीस निडल लगाते हुए देखा है, वन टू थ्री बेस्ट। मैं तो चार निडल से ज्यादा ही नहीं लगाता और आठ बार से ज्यादा नहीं बुलाता पेशेंट को। Ten needles is more than sufficient. काम आना चाहिए, ज्यादा निडल से रिजल्ट नहीं आते, ठीक है। उसके बाद आपको पेशेंट को बेड पे जाने के पहले ये चप्पल वाली मशीन देनी है कंपलसरी रूप से। इससे क्या होता है, जोड़ जितने भी मसल्स है वो स्टिमुलेट होते हैं और रिजल्ट अच्छे मिलते हैं। अगर आर्थराइटिक पेशेंट है, चाहे Cervical हो, चाहे back pain हो, चाहे Knee pain हो, ये कंपलसरी रूप से पेशेंट को भी घर में करने के लिए दीजिए। तो आपको ये मशीन या तो किराए पे देनी है, मैं किराए का फार्मूला बता देता हूँ, तीस रुपए पर डे के हिसाब से दे दीजिए, नौ सौ रुपए आपके आ जाएंगे, या, या और पेशेंट से आप थ्री थाउजेंड रुपीज जमा करेंगे मिनिमम, लिख लीजिए। ये आपको कॉस्ट पड़ेगा हजार से बारह सौ रुपए की मशीन, लेकिन पेशेंट से तीन हजार डिपॉजिट करेंगे। या तो पेशेंट मशीन खरीद कर इस्तेमाल करे या आपको किराया दे, तो तीस रुपए किराए पे पेशेंट को होम केयर के लिए मशीन दीजिए, कमाई के जरिए बढ़ाइए। ऐसे दस पॉकेट बता दूंगा, पच्चीस तीस हजार रुपए आपके बैठे बैठे आपके क्लिनिक में आराम से आ जाएंगे, अगर सिर्फ दस पेशेंट भी आते हो तो। तो आपके पॉकेट्स होने चाहिए जो पेशेंट खुद करेगा, आपकी फीस से नहीं होगी, ये पेशेंट खुद पिकअप करता है ये चीजों को। तो दो फार्मूले, या तो तीस रुपए किराए पे दीजिए, डिपॉजिट थ्री थाउजेंड लीजिए, जिस दिन मशीन करेगा तीस रुपए काट के उसको दे दीजिए। अगर पेशेंट मशीन को कहता है हम रखना चाहते हैं तो उसको कहेगा नहीं यूज किया हुआ क्यों रखना है, यूज किया वापस दीजिए, नया लेके जाइए और उसको नया दीजिए, गुडविल क्रिएट कीजिए। हमारे थेरेपिस्ट लोग गुडविल क्रिएट नहीं करते, प्रॉफिट क्रिएट करते हैं। तो यहां पर मैं लेता हूं विराम इस वीडियो को और डायरेक्ट हम चलते हैं Practical की तरफ।